अस्सलाम वालेकुम welcome back to the channel Easy Learn Urdu Medium. आज के इस वीडियो में हम लोग नाइन्थ क्लास हिंदी झंडा ऊंचा सदा रहेगा, जो कि सेकंड जो है वो मतलब दूसरी इकाई का एक पोयम है। इसके Question and Answer आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। पहला सवाल आपको दिया हुआ है, संजाल पुण्य कीजिए झंडे की विशेषताएं, खूबियाँ झंडे की आपको लिखनी है। यहाँ पर देखिए झंडे की विशेषताएं, पहला आएगा हमारी शान, दूसरा आएगा सदियों का बल पौरुष और हमारा बलिदान हमारा अरमान। अब अगला सवाल है सवाल नंबर दो, स्वतंत्र स्वतंत्रता का अर्थ स्वच्छंदता नहीं, इस विधान पर स्वमत दीजिए। उत्तर देखिए, स्वतंत्रता का अर्थ स्वतंत्रता नहीं, हम भारत देश के स्वतंत्र नागरिक हैं, परंतु उसका अर्थ ये <clears throat> कदापि नहीं है कि हमको अपने मन के अनुसार कुछ भी करने का अधिकार मिल गया है। स्वतंत्र भारत में हम जिस स्वतंत्र का आनंद उठा रहे हैं वो हमारे वीर स्वतंत्रता सेनानियों के परिश्रम और बलिदान के कारण हमें प्राप्त हुई है। इससे पूर्व न तो हमें स्वतंत्रता थी और न ही हमें विचारों की अभिव्यक्ति का अधिकार था। संविधान द्वारा हमें अनेक अधिकार प्रदान किए गए हैं। हम देश के नियम और कानून की सीमाओं में बंधे हैं। यदि नियम और कानून न हो तो समाज में जंगल राज व्याप्त हो जाएगा। देश में नियम और कानून बनाए रखने के लिए हमारे भी कुछ कर्तव्य हैं जिनका हमें पालन करना चाहिए। फिर अगला दिया हुआ, नीचे दिए गए विराम चिन्हों के सामने उनके नाम लिखकर इनका उपयोग करते हुए वाक्य बनाइए। आपको यहाँ पर कुछ चिन्ह दिए गए हैं, आपको इन चिन्ह का नाम लिखना है, फिर उसको जुमलों में इस्तेमाल करना है। पहला चिन्ह आपको दिया हुआ है योजक चिन्ह। ये वाला जो चिन्ह आपको दिया गया है वो योजक चिन्ह है। उस जुमलों में इस्तेमाल देखिए, मैं नदियों को भर भर तुम तक, मैं नदियों को भर भर तुम तक भेजूंगा, है ना। दूसरा वाला आपको अगर यहाँ पर देखेंगे तो वो प्रश्न, प्रश्न चिन्ह है। ये वाला जो है वो प्रश्न चिन्ह है, ये इसका जवाब नहीं दिया हुआ है, आप लोगों को अपने से लिखना है। यहाँ पर लिखना है प्रश्न चिन्ह और यहाँ पर आपको वाक्य में कुछ भी लिख देना है, जैसे आपका नाम क्या है और प्रश्न चिन्ह लगा देना है इस तरीके से। फिर यहाँ पर दिया हुआ है आपको संकेत, ये वाला जो चिन्ह आपको दिया हुआ है उसके आगे आपको लिखना है संकेत सूचक, है ना, संकेत सूचक, क्र पी दे, कृपया पीछे देखिए। तीसरा वाला ये देखिए लंबा लाइन वाला निर्देशक चिन्ह कहते हैं इसे, समयता की प्रतीक रही है गंगा जो आदिकाल से बहती आ रही है। चौथा वाला ये वाला चिन्ह है, यानी बड़ा कोष्टक इसे कहते हैं, वर्गकार।
रविंद्रनाथ ठाकुर का अनुवादित, अनुदित साहित्य सब पढ़ते हैं। पांचवा वाला ये है आपको दिया हुआ चिन्ह, उदाहरण चिन्ह आपको दिया हुआ है, ज़िंदगी के उतार चढ़ाव यहाँ तक के, यहाँ तक ले आए। छठा आपको ये वाला दिया हुआ लोप चिन्ह, वह की राजधानी है। सातवां, ये अल्प चिन्ह, अल्प विराम आपको दिया हुआ है, हरा रंग है, हरी हमारी धरती की अंगड़ाई। आठवां आपको दिया विस्म यादि बोधक, हे ग्राम देवता नमस्कार। फिर आप दिया हुआ है अर्ध विराम, इसे कहते हैं। हिंदी साहित्य के विकास उन्नति में डायरी का भी योगदान। इसे छोटा कोष्टक कहते हैं। सागर आश्चर्य से आप यहाँ क्या कर रहे हैं, पूर्ण विराम मेरे हृदय में मोती भरे हैं। और फिर ये तीन नेक्स्ट जो दिया हुआ है आपको अपूर्ण सूचक, हे ग्राम देवता नमस्कार, ये राज्य तुम्हारा है अशेष। फिर ये आपको दिया हुआ समाति समापित सूचक और फिर सब सुख से रहने लगे। अब आपको दिया हुआ है मझला सर्पकार कोस्टर, साकेत कामायनी उर्वशी हिंदी के प्रसिद्ध ग्रंथ है। स्थान सूचक, फिर पंद्रह आपको दिया हुआ स्थान सूचक, भारत भारतेंदु ने कहानी, कविता, निबंध सभी पर कलम चलाई। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। बाय।